हाँ बच्चों देखिए ये चैप्टर हमारा समाप्त हो गया है, लगभग लगभग समाप्त हो गया है, केवल दो टॉपिक बचा है। एक बचा है प्रोबेबिलिटी, ठीक है, और एक बचा है जेनेटिकल डिसऑर्डर, जेनेटिकल डिसऑर्डर। आज हम इस प्रोबेबिलिटी को खत्म कर लेते हैं, उसके बाद दो दिनों के अंदर अंदर हम अगले दो क्लास में जेनेटिकल डिसऑर्डर को भी समाप्त करेंगे और फिर हम आएँगे मॉलिक्यूलर बायोलॉजी पे। बहुत इंटरेस्टिंग है मॉलिक्यूलर, तो बहुत मजा आ जाएगा, ठीक है, बहुत मजा आएगा मॉलिक्यूलर में। आज हम प्रोबेबिलिटी को समाप्त कर लेते हैं। अरे यार ये प्रोबेबिलिटी जो है ना एग्जाम में नहीं आता है, ठीक है, लेकिन कि आपको कई सारे टेस्ट पेपर वगैरह में देखने को मिल जाएँगे और क्या पता एग्जाम में भी कल को आए। देखो प्रोबेबिलिटी तो पूरा का पूरा एक चैप्टर होता है मैथमेटिक्स में, आप जानते हो बहुत डिटेल में पढ़ाया जाता है, ठीक है, हम उसमें डिटेल में नहीं घुसने वाले, यहाँ हम सिंपल सिंपल बात करेंगे प्रोबेबिलिटी में। आइए जल्दी से प्रोबेबिलिटी को खत्म कर लेते हैं, दो चार क्वेश्चन भी कर लेंगे, खेला खत्म। प्रोबेबिलिटी या इसी को बोलते हैं पॉसिबिलिटी। पता नवीन प्रोबेबिलिटी के बारे में क्या जानते हो? What is Prabibilty?
Sir वही प्रोबेबिलिटी निकालने जाता है, मतलब चांस कि इतना प्रोबेबिलिटी है इस चीज का होने का।
किसी भी इवेंट का, किसी भी चांस का, किसी भी मौके का एक समय पर पाया जाना, होना, यही प्रोबेबिलिटी है। मतलब संभावना निकालना कि ऐसा होता है, ऐसा हो सकता है, ये प्रोबेबिलिटी है। अब इसको डिफाइन करने के कई सारे तरीके हैं यार, मैथमेटिक्स वाले करते हैं। मेरा जो मैं सीधे सीधे क्वेश्चंस पे आता हूँ, ठीक है। देखो पहली बात तो प्रोबेबिलिटी दो प्रकार का होता है, मैं बता दूं जल्दी से। प्रोबेबिलिटी दो प्रकार का होता है, एक होता है सिंपल प्रोबेबिलिटी और एक होता है कॉम्प्लेक्स प्रोबेबिलिटी, ठीक है। अभी हम पहले बात करते हैं सिंपल प्रोबेबिलिटी का। सिंपल प्रोबेबिलिटी का मतलब है कि at a time, at a time एक इवेंट के बारे में बात करना। अब उस इवेंट में कई सारे चांस हो सकते हैं कि ये हो सकता है, वो हो सकता है, एट अ टाइम। अगर हम इसकी बात करें तो सिंपल प्रोबेबिलिटी, जैसे अगर हम एग्जांपल से समझ जाओगे, किसी फैमिली में, फैमिली की जो मतलब कि कपल की जो फीमेल पार्टनर है वो प्रेग्नेंट हो चुकी है, तो इन जनरल तो एक ही बच्चा होना है उसको, राइट। तो अब वो लड़का होगा कि लड़की होगी, होना तो एक ही है, लड़का होगा कि लड़की होगी, ये है सिंपल प्रोबेबिलिटी। मतलब एट ए टाइम एक ही चीज होना है, या तो लड़का या तो लड़की, और एट ए टाइम आप एक ही इवेंट का सोच भी रहे हो कि बच्चा क्या होगा, लड़का या फिर लड़की, तो ये क्या है, सिंपल प्रोबेबिलिटी है।
और सिंपल Prabibilty को हम लोग कैसे निकालते हैं कि टोटल नंबर ऑफ केसेस क्या है और आप किस केसेस की बात कर रहे हो। Simple Prabibilty equals to divided by given cases upon total case. चलो मैं एग्जांपल लेता हूं। मैंने कहा, मैंने कहा कि एक मतलब कि कपल है, उनके बच्चे होने वाले हैं, तो लड़का होगा कि लड़की होगा बताओ। तो यहाँ पे बताओ टोटल केस क्या है, क्या हो सकता है, लड़का या लड़की? दो केस है कि नहीं है? अरे बोलो, दो केस है।
दो है सर।
और हम पूछ रहे हैं लड़का होने का संभावना कितना है एट अ टाइम, एक केस पूछ रहे हैं आप, एक इवेंट का, तो वन बाय टू।
वन बाई टू।
अगर हम यही पूछते हैं कि लड़की होने का चांस क्या होगा बोलो,
तो भी वन बाई टू।
टोटल केस क्या है, या तो लड़का या तो लड़की। हम पूछ रहे हैं कि लड़की होने का चांस, तो वन बाय टू। अब दो चार बच्चा बोलेगा नहीं जवाब तो गलत है, इंटरसेक्स भी हो सकता है, अपने बारे में कोई बताए तो हम क्या करें। अब कोई अपने बारे में खुद ही परिचय दे तो हम उसमें क्या कर सकते हैं। इंटरसेक्स हो सकता है तो लो, क्वेश्चन में तो इन जनरल इंटरसेक्स नहीं लिखा होता है, तो इन जनरल लड़का लड़की ही सोचते हैं यार हम तो, तो हम तो
उसका तो बहुत कम चांस होता है ना सर।
हाँ नहीं जी, अब भाई जिसको जो इंटरसेक्स होगा वो तो यही बोलेगा नहीं वो भी तो होता है, हमको क्यों बोल रहा है। तो ये अच्छा, अब मान लो ये तो सिंपल हुआ, थोड़ा क्वेश्चन को और घुमाते हैं। सुनो क्वेश्चन, किसी फैमिली में ऑलरेडी चार चाइल्ड है उसके पास, जिसमें तीन लड़की एक लड़का है, सुन रहे हो? तो अगला फिफ्थ डिलीवरी मतलब फिफ्थ चाइल्ड जो होने वाला है वो लड़का होगा कि लड़की होगी, बताओ।
वही सर वन बाई टू ही होगा।
अरे वन बाई टू ही होगा। चार बच्चे पैदा हो चुके हैं, दुनिया देख रहे हैं वो। अब पांचवा बच्चा जो है वो डिलीवरी के टाइम का बात हो रहा है कि लड़का होगा कि, तो बस या तो लड़का हो सकता है तो लड़की हो सकती है, दो केस है। बात हो रहा है कि लड़का होगा, इसके ये कितनी संभावना है, तो वन बाई टू। और सिंपल बोलूं तो फिफ्टी परसेंट परसेंटेज में बोलूं तो, अरे बोलो,
हाँ सर।
ऐसे ही बोल रहे हैं कि कोई एक फैमिली है उसके पास ऑलरेडी फोर, अ, ये क्वेश्चन देखो नोट्स का, एक, अ, फैमिली है जिसके पास ऑलरेडी तीन लड़का है, ठीक है, तो उसके, अ, और उसके पास तीन लड़का है और उसके यहाँ एक लड़की होने की क्या संभावना है, बोलो। अरे तीन में से तीन लड़का है और अगला बार लड़की हो जाए, इसकी क्या, भाई one by two.
वही One by two.
बहुत सारे फ्लावर, अ, मतलब कि आएँगे, उसमें से ग्रीन, रेड, येलो, व्हाइट, ये चार कलर के फ्लावर आ सकते हैं, चार तरह के फ्लावर आ सकते हैं पॉलिनेशन के बाद। ग्रीन आने की संभावना कितनी है बोलो?
One by four.
Simple है, सिंपल Prabibilty है ही सिंपल। कर लोगे ऐसे क्वेश्चन? आते हैं तो सिंपल Prabibilty ही आते हैं, बस आपको ये पता होना चाहिए टोटल केसेस से डिवाइड करना है गिवन केसेस को, बस नोट्स में दिया हुआ सारा एग्जाम्पल।
हाँ सर।
अब आता है कॉम्प्लेक्स Prabibilty पे। कॉम्प्लेक्स Prabibilty वैसे नहीं पूछा जाता है, लेकिन आपको एक आध मॉड्यूल में मिल जाएगा क्वेश्चन। देखो कॉम्प्लेक्स Prabibilty का फॉर्मूला क्या है, उसका फॉर्मूला है, आपके नोट्स में लिखा होगा, देख लो। कॉम्प्लेक्स Prabibilty इक्वल्स टू एन, उसको ऐसे किया होगा, नीचे लिखा होगा एक्स वन, ऐसे एक्स टू, ठीक है, उसके बाद ऐसे करके मल्टीप्लाई में पी वन की पावर एक्स वन और पी टू की पावर एक्स टू, ऐसा लिखा होगा। फॉर्मूला कैसे आया जानने में इंटरेस्ट हो मैथ वाले से पूछना, मेरे से मत पूछना, ठीक है। ये फॉर्मूला है, सीधा याद रखो। कॉम्प्लेक्स, अच्छा कॉम्प्लेक्स Prabibilty का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि एट अ टाइम एक से अधिक इवेंट आने की संभावना आप काउंट कर रहे हो, समझ रहे हो? एट अ टाइम, अभी क्वेश्चन करा दूँगा समझ में आ जाएगा। एट अ टाइम एक से अधिक इवेंट आने की संभावना आप निकाल रहे हो एट अ टाइम, तो कैसे निकालें? तो यहाँ पे ये एन क्या है पता है? पहली बात तो ये एक्स वन एक्स टू क्या है, एक्स वन एक्स टू ये है, मतलब कि एन है कि जो आप केस निकाल रहे हो कि एट अ टाइम ये सारे केस एक साथ कितने आएँगे, तो वो एन है। एक्स वन क्या है कि total number of case one में टोटल पॉसिबिलिटी कितना है। मैंने बोला ना आप दो केसेस, ये मतलब एक से अधिक केसेस का, यहाँ एक्स वन एक्स टू भी हो सकता है, फिर ऐसे बढ़ता चला जाएगा, पी वन ऐसे बता दूँगा। तो ये एक्स वन क्या है कि एट अ टाइम जो मतलब एक, एक केसेस के लिए, मतलब एक इवेंट जो होता, जो उसमें कितने केसेस पॉसिबल है, तो वो एक्स वन है। ऐसा ही एक्स टू। अब यहाँ पी वन क्या है, आप पी वन क्या है कि फर्स्ट केसेस के लिए आप Prabibilty निकाल लो, और पी टू क्या है सेकेंड केसेस के लिए Prabibilty निकाल लो, फिर उसके माथे पर उस केसेस को लेकर जितनी संभावनाएँ हो सकती है वो लगा दो, और पी टू को में भी लगा दो। मैं इसको आपको क्वेश्चन से समझाता हूँ, आपको एक क्वेश्चन देता हूँ, ठीक है। फार्मूला आप समझ चुके होंगे, एक क्वेश्चन देता हूँ, आप खुद करो। क्वेश्चन है, what will be the Prabibilty of three son and one daughter in four children. चार बच्चों में तीन बेटा एक बेटी होने की संभावना बताओ। समझ में आया? एक साथ लड़का लड़की दोनों का संभावना पूछा जा रहा है। अब लगाओ फॉर्मूला, सॉल्व करो जल्दी से, अपने से करो। कुछ आंसर आया?
आया कुछ आंसर? चलो इधर देखो, चलो देखो इधर अब, जिनका जवाब नहीं आया। एन, एन क्या है यहाँ पे? नंबर ऑफ टोटल केस। इस क्वेश्चन में नंबर ऑफ टोटल केस कितना है? चार बच्चे हों, यही है टोटल केसेस। तो एन का वैल्यू क्या है? चार। एक्स वन है कि पहले केस में, यहाँ पे देखो दो केस एक साथ डिस्कस हो रहा है, बेटा बेटी। पहले केस में टोटल नंबर कितना है? तो बताओ पहले केस में टोटल नंबर कितना है कि तीन बेटा हो, तो एक्स वन का वैल्यू तीन होगा और एक्स टू का वैल्यू वन होगा। पी वन क्या? Prabibilty ऑफ फर्स्ट केस। निकालो फर्स्ट केस, क्या हो सकता है? बेटा और बेटी में बेटा का बात चल रहा है तो एक बेटा हो सकता है, Prabibilty है, मतलब कि टोटल केसेस दो है। फर्स्ट केसेस का Prabibilty निकालो कि बेटा होने की क्या संभावना है एट अ टाइम। तो हो सकता है बेटी हो या बेटा हो, तो टोटल केसेस दो, बेटा की बात करें तो वन बाय टू, ऐसे पी वन भी वन बाय टू आएगा, पी टू भी वन बाय टू आएगा। अब लगा दो फॉर्मूला, फॉर्मूला में क्या है पुट कर दो, complex Prabibilty is equal to N का वैल्यू क्या है जल्दी बोलो, चार divided by X one X two, three into one, यहाँ पे वन बाय टू की power X one, X one three into one by two की पावर पी टू, वन की, अ, एक्स टू का वैल्यू वन, क्या आ जाएगा four by three into one by eight into one by two, multiply कर लेना, ये हो जाएगा आंसर, जो भी होगा देख लेना। समझ में आया नवीन?
हाँ सर वन बाय ट्वेल्व हो गया सर।
हाँ जो भी होगा। देखो ये कॉम्प्लेक्स Prabibilty का सवाल कोई पूछता उछता नहीं, ठीक है, बता दिए मॉड्यूल में मिलेगा इसलिए नीट वीट में नहीं आता है, ठीक है, बहुत पहले आता था, ठीक है, बता दिए। आपके नोट्स में ऐसा एक दो क्वेश्चन और है, आप कर लेना, नहीं होगा तो नेक्स्ट क्लास में आने से पूछ लेना, ठीक है, टाइम पास नहीं करेंगे, कर लेना, नहीं होगा तो पूछ लेना, नेक्स्ट क्लास में बता दूँगा। बच्चों नेक्स्ट क्लास से हम पढ़ेंगे जेनेटिकल डिसऑर्डर और अगले दो लेक्चर में उसको समाप्त करेंगे और फिर हम आ जाएँगे मॉलिक्यूलर पे। मॉड्यूल लगा के पूरा एकदम कीटनाशक छिड़क दो, पूरे मॉड्यूल में कीटनाशक छिड़क दो, पूरा सैनिटाइजर मार दो, एक भी क्वेश्चन बचना नहीं चाहिए, जितना भी क्वेश्चन ले सब उड़ा दो, एक साथ मॉड्यूल डिस्कशन कर लेंगे जेनेटिक्स का, जो भी डाउट बचा होगा एक साथ, क्लियर? फिर मिलेगा नेक्स्ट क्लास। मॉड्यूल में नहीं दिया है पॉपुलेशन जेनेटिक्स मॉड्यूल में जो बोले थे आ, कल पढ़ने के लिए हार्डी वेनबर्ग इक्विलिब्रियम, वो पढ़ लिए हो ना, उसमें कोई डाउट है?
हाँ सर। No sir.
हाँ तो बस हो गया, उसमें ही मॉड्यूल में वहीं पे दिया है एवोल्यूशन में। और अब हम पढ़ेंगे इसके बाद नेक्स्ट क्लास में जेनेटिकल डिसऑर्डर, ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। यहाँ तक कोई डाउट?
No sir.
चलो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।